Hello everyone, welcome to our channel. Guys, यहां पर हम बात करेंगे Mangalore Refinery के recruitment notification के बारे में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस recruitment notification का। तो ध्यान से देखिएगा, मेंशन किया गया है recruitment of assistant engineer and assistant executive in E two grade. E two grade के लिए असिस्टेंट इंजीनियर और असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव का यहां पर आपका recruitment notification जारी किया गया है। अब बात आती है यहां पे क्या-क्या कंडीशंस रहेंगे, कौन-कौन सी वैकेंसीज हैं। तो ध्यान रखेंगे, रिक्वायरमेंट है इनिशियल शॉर्ट लिस्टिंग जो होगी वो आपके गेट 2022 के स्कोर कार्ड के आधार पर होगा और गेट 2022 से पहले का कोई भी स्कोर कार्ड आपका यहाँ पे वैलिड नहीं माना जाएगा। नेक्स्ट आता है वैकेंसीज में केमिकल के लिए टोटल 28 पोस्ट है। गेट 2022 में केमिकल का पेपर होना चाहिए और इसेंशियल क्वालिफिकेशन में 4 इयर्स का बैचलर डिग्री होना चाहिए। यहां पर इंजीनियरिंग में केमिकल हो, केमिकल टेक्नोलॉजी हो, पेट्रोकेमिकल हो, पेट्रोकेमिकल टेक्नोलॉजी हो। मैकेनिकल के लिए टोटल 24 पोस्ट रखा गया है। और यहां पर अगर आप देखेंगे तो ध्यान से देख सकते हो कि 24 में अगर आप देखेंगे मैकेनिकल के लिए तो सिर्फ मैकेनिकल इंजीनियरिंग यहाँ पे अलाउड है। सिविल के लिए 2 पोस्ट है, सिविल इंजीनियरिंग। इलेक्ट्रिकल के लिए 7 पोस्ट है, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स दोनों कंसिडर किए जाएंगे। इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए 11 पोस्ट है, इंस्ट्रूमेंटेशन के साथ साथ electronics control, electronics and telecommunication, instrumentation and control सारे ब्रांच वैलिड होंगे। कंप्यूटर साइंस में कंप्यूटर साइंस और आईटी दोनों कंसिडर किए जाएंगे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, डाटा साइंस, उसके अलावा मशीन लर्निंग, उस cyber security, internet of things, ये सारी चीजें यहां पर 4 इयर्स की डिग्री है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। केमिस्ट्री के लिए 1 पोस्ट रखा गया है जिसमें मास्टर ऑफ साइंस होना चाहिए एनालिटिकल केमिस्ट्री में, अप्लाइड केमिस्ट्री में, फिजिकल केमिस्ट्री में, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, इन उसके बाद industrial chemistry, petrochemical, environment chemistry, ठीक है, इन्वायरमेंट साइंस वाले भी यहाँ पे एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको पोस्ट का रिजर्वेशन दिया गया है, पोस्ट का आपका डिवीजन दिया गया है कि किस तरीके से आपका सिलेक्शन का क्राइटेरिया रहेगा। नेक्स्ट आता है रिजर्वेशन। रिजर्वेशन किसको प्रोवाइड किया जाएगा? S C S T, ex serviceman, PWD candidate और आपका ओबीसी candidates को। एज रिलैक्सेशन की अगर हम बात करें तो ध्यान से देखिएगा, यहां पर एज लिमिट जो है अपर एज लिमिट 27 इयर्स रखा गया है जनरल के लिए, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए, बट यहां पर ओबीसी एससी एसटी के लिए 3 और 5 इयर्स कंसेक्यूटिव यहां पे रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जाएगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में हमने आपको बता दिया है 4 इयर्स का बीई बीटेक चाहिए, रिलेवेंट डिसिप्लिन में गेट 2022 के पेपर के साथ, और मिनिमम जो है 60% एग्रीगेट मार्क्स होने चाहिए किसमें, आपका ग्रेजुएशन लेवल पे। ओके, नेक्स्ट अगर हम देखें कोई एमई एमटेक कर रखा है तो भी वो यहाँ पे एलिजिबल है, अप्लाई कर सकता है, बट कंडीशन है कि 2022 का गेट पेपर होना चाहिए। अब आता है स्केल ऑफ पे, प्रोबेशन और इमोलमेंट्स। तो इनिशियली जो रहेगा आपका ट्रेनिंग, बेसिक ट्रेनिंग जब स्टार्ट होगी आपका सिलेक्शन के बाद तो 50,000 पर मंथ दिया जाएगा। Then after, then after आपका यहां से 50,000 से लेकर के 1,60,000 के स्केल के बाद यहां पर आपका परमानेंट किया जाएगा। लेटर ऑन आपको क्या क्या मिलेंगे, तो कंपनी रूल्स के अकॉर्डिंग डीए मिलेगा, dearness allowances, home rent allowance, township accommodation, perk मिलेंगे यहां पर। अदर अलाउंस और बेनिफिट्स आपको कंपनी के रूल्स के अकॉर्डिंग प्रोवाइड किए जाएंगे। सर्विस बॉन्ड की बात आती है, यानी कि जब आप ज्वाइन करेंगे तो मिनिमम जो है आपको एग्रीमेंट करना होगा। जनरल कैटेगरी के लिए तीन लाख रुपए का, EWS, OBC, SC, ST, PWD candidate को पचास हजार रुपए का यहाँ पे बॉन्ड साइन करना पड़ेगा, सर्विस एग्रीमेंट करनी पड़ेगी। सिलेक्शन प्रोसीजर, सबसे पहले आपका शॉर्टलिस्टिंग गेट के स्कोर कार्ड के आधार पर, देन आफ्टर यहाँ पर वैलिड गेट स्कोर कार्ड के बाद फिर Group Discussion होगा, Group Discussion के बाद Personal Interview लिया जाएगा। क्लियर है। इसके बाद यहां पर ध्यान रखेंगे many mark of any previous और अदर गेट एग्जाम के बारे में बोला गया है कि कोई भी वैलिड नहीं माना जाएगा। ठीक है, जनरल इंस्ट्रक्शन बताया गया है। अप्लाई कैसे करेंगे तो ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर के डायरेक्टली आप अप्लाई कर सकते हैं MRPL के। कब से कब तक करना है तो ध्यान रखेंगे यहाँ पर कैटेगरी जो है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है स्पेसिफाई किया गया है फिफ्टींथ जनवरी 2023 जो है वो cut off, crucial cut off date यहां पर मेंशन किया गया है। ओके, ऑफिशियल वेबसाइट www.mrpl.co.in पर आप अप्लाई करेंगे। अगर आपको कोई भी क्लैरिफिकेशन चाहिए, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है रिक्रूटमेंट प्रोसेस के लिए, तो ध्यान रखेंगे recruit one at the rate M R P L dot C O dot in पर जाकर के आप संपर्क कर सकते हो, मेल कर सकते हो। इसके अलावा कोई भी किसी भी तरीके का यहां पर आपको कोई भी कोई भी मैसेज को एंटरटेन नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट आता है एप्लीकेशन फी के बारे में। तो जितने भी जनरल candidates हैं, जितने भी जनरल कैंडिडेट हैं वो यहां पर आप रखेंगे ध्यान एक सौ अट्ठारह रुपए पे करेंगे और अदर कैटेगरी वाले जो हैं यहां पे कोई भी फी पे नहीं करेंगे। ठीक है, क्लियर रहेगा। चलिए नेक्स्ट आता है रिक्वायरमेंट क्या क्या है। तो यहां पर ऑनलाइन अप्लाई करने से पहले ऑफिशियल notification को ध्यान से पढ़ेंगे। ऑनलाइन एप्लीकेशन देना है आपको, कोई भी हार्ड कॉपी नहीं भेजनी है, स्कैन कॉपी होना चाहिए रिसेंट, रिसेंट कलर फोटोग्राफ का, स्कैन कॉपी सिग्नेचर का, गेट स्कोर का, कास्ट सर्टिफिकेट अगर आपके ऊपर एलिजिबल है तो। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए इनकम सर्टिफिकेट यहां पर अगर अप्लीकेबल है तो एसेट सर्टिफिकेट आप यहां पर अपलोड करना रहेगा। अप्लाई कैसे करेंगे तो MRPL के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे, देन आफ्टर आप कैरियर में जाएंगे, कैरियर में जाने के बाद आप यहां पे एग्जीक्यूटिव लेवल का एग्जीक्यूटिव लेवल का वहां पे notification दिखेगा, अप्लाई लिंक दिखेगा, देन आफ्टर आप फर्दर अप्लाई करेंगे। क्लियर रहेगा। यहाँ पे प्रूफ ऑफ एज के बारे में ex serviceman no objection certificate का क्राइटेरिया दिया गया है कि किस तरीके से आप किस तरीके से आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स रखेंगे और अप्लाई करेंगे। नेक्स्ट आता है यहाँ पे ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस के बारे में। E2 category के लिए जब आप जाएंगे तो यहाँ Group Discussion के लिए या इंटरव्यू के लिए आपको बोला जा रहा है तो थ्री टायर, ध्यान रखेंगे आप, three tier third AC train fare या एसी बस का फेयर आपको दिया जाएगा। क्लियर है। एसी बस से लेकर के आपको यहाँ पे थ्री एसी ट्रेन तक का टिकट प्रोवाइड किया जाएगा आने और जाने का। क्लियर है। जब आपका इंटरव्यू में यहां पर आप जब जाएंगे तो यहां कंडीशन दे दिया गया है। ओके, चलिए नेक्स्ट यहां पे आता है वर्किंग नॉलेज के बारे में बताया गया है कि अगर आपके पास कुछ है तो आप यहां पर शेयर कर सकते हैं और एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस भी आप शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात करें तो यहां पे permissible एज जो है, permissible एज जो है कट ऑफ दिया गया है 15/1/2023 को। Date of online application start हो रहा है यहाँ पे 17 दिसंबर से, लास्ट डेट रखा गया है 15 जनवरी को। Group Discussion और Personal Interview के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पे लेटर अनाउंसमेंट दी जाएगी, उसके आधार पे फिर फर्दर आप प्रोसीड करेंगे। ओके, तो कैंडिडेट को यहाँ पे एडवाइस दिया जाता है कि आप जब भी कोई भी फॉर्म फिलअप करें तो अप्लाई करने से पहले ऑफिशियल notification को ध्यान से रीड जरूर करें। ओके, तो गाइस ये था आपका MRPL का recruitment notification का अपडेट। बहुत जल्द हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट और नए अपडेट के साथ। बने रहिए चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.